अस्वाम वालेकम आज के टूटोरियो में हम पढ़ेंगे style के अबारे में जब भी कोई भी project आप complete कर लेते हैं तो style बहुत ही important होते हैं style के जरिये से आप अपनी presentation को बहुत ही जबर्दस किसम को बना सकते हैं अभी यह project यह हमने complete कर लिया है और अभी इसके अंदर हम different style की मदद से इसके रेंड़ लेंगे और उतको हम अपनी presentation में लगाकर बहुत जबर्दस किसम का output ले सकते हैं सबसे पहले हम style में आ जाते हैं यह right hand side पे हैं और हमारे पास different किसम में style हैं अभी हम first of all हम default में जाते हैं तो default में हमारे पास यह style हैं अगर हम इसको first one पे click करते हैं यह देखें इसका background color change हो गया है और अगर हम shaded वाले को करते हैं क्लिक तो इसमें shaded आ जाता है और अगर हम इसको कर लेते हैं क्लिक इसी तरह हमारे पास क्यूंकि यह default setting है इसकी default setting है फोटो मोडलिंग में आता हैं तो अगर हम इसको click कर लेते हैं तो यह देखें हैं यह हमारे पास different colors के अंदर different pictures के अंदर यह आ जाता हैं हमारे पास यह renders आ जाएंगे और हम अपनी presentation में लगा सकते हैं और इसके साथ और कौन से default अब इसकी sketchy में आ जाता है इसमें हमारे जिस तरह like painting होता है उससाँ sketchy edges होंगे हम sketchy edges को select करते हैं sketchy edges और यह देखें अभी हम इसको select किया तो यह देखें जिससाँ कोई painting या इस तरह की चीज़े हम अपनी presentation में डाल सकते हैं sketch के तौर पर और यह देखें मर्वस बहुत स्टाइज हैं हम अपनी मज़ी से उनमें changing कर सकते हैं हम अपनी मज़ी से उनकी pictures लेकर और हम उनकी output ले सकते हैं यह देखें इसमें different question के pattern हैं हमारे पास अमीद करते हैं कि आपको style जो है यह अच्छी तरह समझ आ गया होगा मिलते हैं को टेटोरी ले साथ अलाहफिस